जैजैसिया राम, जब लक्षमन जी का पत्र सूक ने रावन को दिया, पढ़ कर सुनाया, तब रावन जो था, वैसा सुन कर थोड़ा भैभीत तो हुआ, कि इन तो वह मुस्कुरा कर कहने लगा, कि छोटे भाई तपस्वी के वचन का बिलास तो देखो, भूमी पर पड़े- हाथ से आकास को पकड़ना चाहता है, क्योंकि रावन की अंदर अहंकार आ गया था, उसकी बुद्धी जो थी, वो मारी गई थी, सुक ने कहा, कि हे नात, यह सत्य है, हे प्रकृति अभिमानी, शम्झो, और क्रोध त्याकर मेरा बचन सुनो, हे नात, सिर्राम जी से बैर कर छोड़ दो, कह सुक नात सक्ति सबबानी, समझहु चाड़ी प्रकृति अभिमानी, सुनहु बचनमम परिहारी क्रोधा, नात, राम सन तजहु विरोधा, हे रावन, राम के साथ जो तुम बैर साध रहे हो, उसे तुम त्याग दो, त्योंकि राम त्रिकाल धर्सी है, अति कोमल रगवीर सुभाव। जपही अखिले लोक कर राव। मिलत किपात्त पर प्रभुक्य रही उर अपराध एक ही धर रही। शिराम जी यदि अकिल ब्रह्मान्ड की राजा हैं तथा पिवो अत्यांत कोमल सुभाव के हैं। मिलते हैं उनपर जो भी उनसे मिलता है उस पर वो किर्पा करते हैं। तम्हारे एक भी अपराध नहीं रखेंगे अपने हिर्दे में। इसलिए तुम प्रभुसी राम जी के चर्णों में जाकरके नत्मस्तक हो जाओ। तुम्हारे सारे अपराध को माप कर देंगे और तुम पाप मुक्त हो जाओगे और तुम्हें श्वर्ग की प्राप्ति होगी जनक सुतार रघुनाथ ही दीजे इतना कह मुर प्रभु कीजे तब कहा देन बैदेही चर्ण प्रहार किन सठतेही हे प्रभु सीता जी को सी राम चंदर जी को दे दिजे और मेरा इतना कहना मान लिजे क्योंकि सीता जो है पुरे ब्रहांड की माता है वो जगत जननी है आप उनको पहचानिये सीता कोई साधारन महिला नहीं है वो सीता माता लक्ष्मी का रूप है प्रभु सी राम भवान बिश्नु का रूप है आप माता सीता को प्रभु सी राम जी को दे दिजे और इतना कहना मान लिजे तब उसने सीता जी को देने का जो अलात मारा जिससे सुख जो था वो तीम बार लुढ़कते हुए सभा से बाहर निकल गया। जमान थे वहाँ सुख चले गया। जाकरके वहाँ प्रभु सिराम जी को परनाम किया। और कहा कि प्रभु मैंने लक्शमन जी का जो भी संदेश था उस्टि को मैंने पढ़ कर सुनाया। और उसके बाद रावन ने मुझे लात मार करके वहां से भगा दिया उन्हें उसे स्वर्गी की प्राप्ती होगे क्योंकि संकर भवान कहते हैं कि है पारवती पहले जो था सुब जो था वो बड़ा ज्यानी था मुनी था जो अगस्त रिशी के स्राप से वो राक्षास हो गया तब से राम जी बारं बार बंदना करके फिर आश्रम में चला गया पो से राम जी के बंदना करके फिर फिर वो आश्रम में चला गया इधर बिनैना बिनैना मानत जलधी जड़ा गए तीन दिन बीत बोले राम सको पुतव भैबिन हो इन प्रीत इधर तीन दिन बेतीत हो गए और समुदर शेख प्राथना स्विकार नहीं की तब से राम चंदर जी गुसा में हो गए और बोले कि बिना भाय का प्रीत नहीं होता है आज इतना ही अगले एपिसोड में अगले वीडियो में आपसे पुना मुलाकात होगी अपने स्वास्त का ख्यार रखें प्रेम से बोलिए जै जै सियरा चानल को सबस्क्राइब करते हैं